गुड इवनिंग स्टूडेंट, मैं प्रियंका आप लोग का Chandra Classes में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। चलिए आज हम अपनी क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं और इसमें क्या करने वाले हैं, वस्त्र निर्माण। जैसे हमने पिछली क्लास में देखा था कि जब हमने वस्त्र का निर्माण किया तो उसमें हमने देखा था कि हमने तीन प्रकार से वस्त्रों का निर्माण देखा था। तो उसमें हमने जब देखा था तीन प्रकार से, तो सबसे पहले बात की थी, फिर दूसरा और तीसरा, यानी हमने सबसे पहले बात की थी घोल से। घोल से वस्त्रों का निर्माण किया था, घोल के द्वारा वस्त्र निर्माण, घोल के द्वारा वस्त्र निर्माण। फिर हमने दूसरी बात की थी किसके द्वारा, तो दूसरी बात की थी हमने रेशों के द्वारा, यानी रेशे ले लिए थे सीधे और रेशों से क्या बनाया था, वस्त्र, रेशों के द्वारा। ये क्लासें हमारी कंप्लीट है, यानी इनको हमने कंप्लीट कर लिया है। फिर हमारा भी बकाया क्या है, तो धागे के द्वारा, यानी हम किससे वस्त्र बनाएंगे अब, धागे से। किससे वस्त्र बनाएंगे, धागे, धागे के द्वारा वस्त्र निर्माण। देखिए अब जब वस्त्र का निर्माण एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं पिछली क्लासों को, द्वारा वस्त्र, द्वारा वस्त्र निर्माण। ओके, तो हमने अभी तक क्या क्या कंप्लीट कर लिया है, घोल के द्वारा कंप्लीट कर लिया है, दूसरा हमने रेशों के द्वारा कंप्लीट कर लिया है, अभी हमारा क्या रह गया है, तो धागे के द्वारा। घोल के द्वारा जब हमने बात की थी तो हमने दो प्रकार के वस्त्रों का निर्माण किया था। कैसे कैसे, तो यानी घोल मतलब केमिकल के घोल थे, कृत्रिम वस्त्र बनाए थे, कृत्रिम रेशे से बने हुए वस्त्र थे ये। तो इसमें हमने रसायनों का प्रयोग किया था और रसायनों से सीधे क्या कर दिया था, वस्त्रों का निर्माण कर दिया था। इसमें हमने दो विधियां पढ़ी थी। कौन कौन सी दो विधियां थी, एक हमारा था फिल्म मेथड और दूसरा था फॉर्म मेथड। जब हमने फिल्म मेथड की बात की थी तो तब हमने इसमें क्या देखा था फिल्म मेथड में कि इसमें पेपर और प्लास्टिक सीटें बनाई जा रही थी। इसका आविष्कार कब हुआ था, तो 1968 में हुआ था। क्या क्या बनाए जा सकते हैं, तो इससे टेबल कवर बनाए जा रहे थे, नैपकिन वगैरह तैयार किए जा रहे थे। वहीं आपने इसमें एक मेथड और देखा था, फॉर्म मेथड। फॉर्म मेथड में आपने देखा था दो दो प्रकार की विधि थी हमारी, पॉलीयूरेथेन और दूसरी थी हमारी टापा क्लॉथ। जब हमने पॉलीयूरेथेन की बात की थी तो उसमें देखा था कि केमिकल्स में क्या किया गया था, हवा का प्रवेश कराया गया था और कुछ इस प्रकार के वस्त्र बनाए गए थे, जैसे हमारे बैग हो गए, छाता हुआ, हमारा रेनकोट हो गए, इस तरह के वस्त्र हमने निर्माण किए थे। जब टापा क्लॉथ की बात हुई थी तब हमने ये कहा था कि टापा क्लॉथ जो है एक सहतूत का पेड़ होता है, उसकी जो छाल होती है उसको गलाकर और क्या किया जाता है, वस्त्र का निर्माण किया जाता है। और ऐसा वस्त्र होता है जिसको हम कहाँ तैयार, किस लिए उपयोग करते हैं, तो उपयोग किस लिए करते हैं, वॉल हैंगिंग के रूप में करते हैं, एक सजावटी, एक दीवार पे टांगने वाला सजावटी वस्त्र बनाया जाता है। फिर जब हमने रेशे की बात की थी तो इसमें भी हमने दो प्रकार की विधियों की बात की थी। एक तो हमने बनाए थे फेल्ट मेथड से वस्त्र और दूसरा क्या था, तो non woven method. Felt method में हमने देखा था कि हमारी कौन सी प्रक्रिया हुई थी, नमदा प्रक्रिया। नमदा में जो वस्त्र बनाए गए थे उनको हमने क्या किया था, रेशों को लिया और उलझाया आपस में, और उलझा के क्या किया था, इन पे एक दबाव, गर्मी और नमी के द्वारा इसको क्या किया था, सेट कर दिया था रेशों को। रेशों को जब सेट कर दिया तो एक निम्न कोटि का हमारा वस्त्र बना था, जो कंबल वगैरह जो बनाए जाते हैं किससे बनते हैं, यानी फेल्ट मेथड से बनते हैं, जो नमदा कहलाते हैं। इसके बाद आपने एक, एक इसमें एक प्रक्रिया और देखी थी, नॉन वुवन वस्त्र, यानी बिना बुने हुए रेशों से वस्त्र। तो उसमें जो बिना बुने हुए थे उसमें क्या किया था आपने, रेशों को लिया और रेशों को क्या कर दिया, रेशों का चुनाव कर लिया था, कार्बोराइजिंग यानी उनका शुद्धिकरण कर दिया था, उसकी गंदगी को हटा दिया था। और इसके बाद क्या किया था, उनको एक जाल के रूप में बिछा लिया और जाल के रूप में बिछाने के बाद इनको क्या कर दिया था, केमिकल सॉरी चिपकाने वाले पदार्थों को उनपे छिड़क दिया था, या स्टार्च वगैरह, रेजिन वगैरह का ऐसा प्रयोग किया था जिससे ये रेशे आपस में चिपक गए थे या इनको बांध दिया गया था, जिससे क्या हो गया था, डायरेक्ट वस्त्र तैयार हो गया था। जब हमने नॉन वुवन से वस्त्र बनाए थे, बिना बुने वस्त्र तैयार किए थे, तो उसमें हमने कैसे वस्त्र देखे थे, कुछ वस्त्र ऐसे थे जो हमारे डिस्पोजेबल थे और कुछ वस्त्र ऐसे थे जो हम जिनका प्रयोग दोबारा से कर पा रहे थे। जो डिस्पोजेबल वस्त्र थे जैसे बैंडेड वगैरह हो गए थे हमारे, और जो बैंडेड थे, जो हमारी पट्टियां थी, जो हमारे नैपकिन वगैरह थे, और हगीज थे बच्चों के, सैनिटरी पैड हुए, ये किससे बनाए गए थे, तो ये नॉन वुवन से डिस्पोजल वस्त्र थे। वहीं हमने देखा था कि कुछ प्रयोग में यानी पहनने योग्य वस्त्र से जैसे अस्तर हो गए, टोपियां वगैरह बनाई गई थी, और जो कालीन के नीचे वाला अस्तर था, अपहोल्स्ट्री का वस्त्र था जो फर्नीचर के ऊपर बिछाया जा रहा था, ये किससे बनाए गए थे, हमारे नॉन वुवन मेथड से और रेशे के द्वारा तैयार किए गए थे। यहाँ तक कि हमारी क्लासें कंप्लीट है, यानी हमने घोल से वस्त्र तैयार कर लिए थे और रेशे से वस्त्र तैयार कर लिए थे। आज हम बात करने वाले हैं धागे से वस्त्र का निर्माण। यानी हम सबसे पहले क्या करेंगे, या तो हम घोल से धागा बनाते हैं या तो हम रेशे से धागा बनाते हैं। पहले हम रेशा ले लेंगे, रेशा को ऐठन देते हैं, जिस प्रक्रिया जो हम अभी क्लास में कंप्लीट कर चुके हैं, यानी हमने रेशे से धागा कैसे बनाया, उनकी काउंटिंग कैसे की, ऐठन कैसे दी, यही प्रक्रिया क्या कर रहे थे हम रेशे से धागा बनाने में कर रहे थे। जब हमारा धागा कंप्लीट हो गया तो हमने कैसे वस्त्र बनाए, धागे के द्वारा वस्त्रों का निर्माण किया। तो आज हम क्या करने वाले हैं, धागे के द्वारा वस्त्रों का निर्माण। तो हम यही देखेंगे कि धागे के द्वारा वस्त्रों का निर्माण कैसे वस्त्र बनाने वाले हैं, धागे के द्वारा, धागे के द्वारा वस्त्रों का निर्माण। जब धागे से आप वस्त्र बनाएंगे तो देखेंगे कि ये भी कई प्रकार के वस्त्र बनते हैं, यानी ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही प्रकार के वस्त्र बनते हैं, इसमें भी कुल चार प्रकार की विधियां आती हैं कि धागे से कैसे कैसे वस्त्र बनाए जाते हैं। तो एक बार इन विधियों को देख लेते हैं कि हमारी कौन कौन सी विधियां इसमें आ जाती हैं। चार प्रकार की कौन कौन सी विधियां हैं इसमें हमारी। हमारी एक है knitting मेथड, यानी हम knitting से वस्त्र को तैयार करते हैं। knitting मेथड होता है हमारा, knitting विधि होती है।
knitting विधि से वस्त्र। दूसरी होती है हमारी weaving विधि। क्या होती है? weaving विधि। weaving विधि से वस्त्र तैयार करना। अगर इनकी हिंदी देखी जाए तो knitting को भी बुनाई कहते हैं और weaving को भी बुनाई कहते हैं। knitting ऐसी विधि होती है, ये देख लेंगे कि इसमें क्या होता है, किस तरह से तैयारी की जाती है और weaving क्या कहलाता है, राइट। हमारी एक विधि और है जिसे हम कहते हैं फ्लोटिंग विधि। क्या कहते हैं? फ्लोटिंग विधि। तो एक नाम से और जानते हैं, ब्रांडेड भी कहते हैं, ब्रेडेड विधि भी कहते हैं। तो इससे पूछे तो ये किसमें आते हैं? धागे के द्वारा। फिर एक होता है हमारा लेस मेथड। एक क्या होता है? लेस मेथड या लेस विधि कहेंगे। ओके, तो आज हम कंप्लीट क्या करने वाले हैं, आपने देखा हम धागे से अगर वस्त्र बनाने जाएंगे तो कितने प्रकार के वस्त्र बनेंगे हमारे? चार प्रकार की विधियों का उपयोग आप कर सकते हैं। आपको जो विधि अच्छी लगे आप वस्त्र उससे बना सकते हैं, राइट। तो सबसे पहले विधि हमारी क्या है? knitting मेथड से वस्त्र तैयार कर सकते हैं आप, weaving मेथड से वस्त्र तैयार कर सकते हैं, फ्लोटिंग मेथड से कर सकते हैं और लेस विधि से कर सकते हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं knitting मेथड, यानी knitting के द्वारा कैसे वस्त्र तैयार करते हैं। जब knitting विधि के वस्त्र तैयार करेंगे तो कैसे होंगे, एक बार देख लेते हैं। knitting मेथड क्या पढ़ने वाले हैं हम? knitting मेथड। knitting मेथड क्या है, knitting मेथड से कैसे वस्त्र बनते हैं? knitting मेथड एक ऐसा वस्त्र तैयार किया जाता है जिसमें आप क्या करते हैं, एक ही प्रकार का यानी एक ही रेशा लेंगे और एक ही सॉरी एक ही धागा लेंगे और एक ही धागे से क्या करेंगे, फंदे बनाते जाएंगे और पंक्ति पूरी कर देंगे। एक पंक्ति से ही हम दूसरे फंदे उठाते हैं और उसके ऊपर हम क्या करते हैं, दूसरी लाइन क्लियर करते हैं। इस तरह से हम क्या करते हैं, एक ही धागे से वस्त्र को आगे बढ़ाते जाते हैं या वस्त्र तैयार करते हैं। जब आप लोगों ने अपने घर में भी देखा होगा कि जो हमारी मम्मी लोग होती हैं, जो चाची भाभी वगैरह होती हैं, घर में रहती हैं, इन दिनों सर्दियों के दिन चल रहे हैं आजकल, देखा होगा ऊन लेके आती हैं। ऊन लेके आती हैं तो क्या करती हैं, घर में बैठे बैठे स्वेटर वगैरह बना देती हैं, कुछ ऊनी वस्त्र तैयार करती हैं, मोजे वगैरह तैयार करती हैं। तो आपने देखा होगा वो जो ऊन की एक लेयर होती है वो एक ही, यानी जो धागा होता है वो एक ही होता है। डिजाइन के लिए आप उसमें और भी कलर लगा सकते हैं, लेकिन जब बुनाई करते हैं तो एक ही धागे का, अगर आप नॉर्मल बुनाई देख रहे होंगे ना तो एक ही धागे से पूरा स्वेटर कंप्लीट हो जाता है। कोई ऐसा नहीं है कि एक इधर से धागा चला रही है, एक इधर से धागा, एक ही धागा होगा और सिलाइयों के थ्रू उनको क्या करेंगी, कंप्लीट करती हैं। यानी एक ही धागे से क्या होता है, पूरा वस्त्र तैयार हो जाता है। कैसे हो जाता है, इसमें क्या होता है, अगर इसमें बात करें तो देखिए एक ही धागा लेंगे, उसको इस तरह से फंदे उठाते जाएंगी और फंदे उठाते हुए उसको क्या करेंगे, उन्हीं फंदों को फिर दूसरी पंक्ति कंप्लीट करती जाएंगी, यानी इन्हीं को टच करती हुई फिर इसके ऊपर फिर फंदे उठाती जाएंगी और इस तरह से क्या होता है, वस्त्र धीरे धीरे बड़ा होता जाता है, है ना।
यानी इसमें क्या होता है तो एक धागे से वस्त्र तैयार किया जाता है। अब वो धागा हम ताने के, यानी हम क्या कर सकते हैं, या तो हम सीधे इस तरह से चलाते जाएंगे अगर इसको, तो हमारा ये ये वेफ्ट knitting हो जाएगी और क्या हो जाएगी, warp knitting हो जाएगी। वहीं अगर हम इस तरह से धागे को चलाएंगे, इस बेस में चलाएंगे तो क्या कहलाएगी, हमारी weft knitting कहलाएगी, राइट। तो ये भी प्रकार होते हैं इसके। आगे हम देखते हैं कि और क्या क्या होता है इसमें। तो हम क्या बात करने वाले हैं अभी, knitting पे बात करने वाले हैं। ओके, चलिए देखते हैं इसको। अब ये वस्त्र होते हैं, knitting प्रक्रिया के बने हुए वस्त्र होते कैसे हैं, इनमें क्या खासियत होती है, या इनसे हम जो वस्त्र बनाते हैं वो कैसे होते हैं, तो एक बार देख लेते हैं। इनके बने हुए वस्त्र कैसे होते हैं, तो कैसे होते हैं। आपने ये तो देख लिया है कि हम एक ही पंक्ति के, यानी एक क्या करेंगे, इसमें एक पंक्ति प्रथम पंक्ति होगी, उसी के फंदे उठाते जाते हैं, पंक्ति कंप्लीट हो जाती है, तो हम दूसरी उन्हीं फंदों से दूसरी पंक्ति कंप्लीट करते हैं इस तरह से, और ये वस्त्र क्या होते हैं, तैयार होते जाते हैं, बढ़ते जाते हैं आगे। और धागा कौन सा होता है, तो सिंगल धागा, यानी एक ही धागा का इसमें क्या किया जाता है, प्रयोग किया जाता है। फिर हम दूसरी बात इसमें क्या करेंगे कि इनको जो, अगर आप, ये तो हमारे घर की बात हो गई, अब हर कोई तो ऐसा तो नहीं है कि हम जो स्वेटर पहने हैं ये हमारे घर में ही बनी हो, ये तो कहीं ना कहीं उद्योगों से बन के आई होगी, वस्त्र उद्योग से बन के आई होगी। तो वहां कौन सिलाई मशीन लेके बैठा होगा, तो वहां क्या होता है, एक सुइयों का प्रयोग किया जाता है और सुइयों का प्रयोग करके क्या किया जाता है, वस्त्रों को तैयार किया जाता है। लेकिन सुइयों का प्रयोग करके इनको क्या किया जाता है, या तो यानी आड़े रूप में इनको बढ़ाया जाता है या तो खड़े रूप में। यानी उद्योग धंधों में क्या होता है, तो एक हुक वाली एक, यानी एक निडल होती है जो कैसी होती है, एक हुक वाली होती है, और उससे क्या होता है, वस्त्र क्या होता है, एक ही धागे से पूरा <coughs> तैयार होता है। जैसे आपने क्रोशिया देखा होगा, हम जब ऊन चलाना स्टार्ट क्रोशिया से ही ज्यादातर करते हैं, तो स्कूलों में कॉलेज में देखा होगा कि आप धागे ऊन से कुछ बना रहे हैं तो क्रोशिया होता है, एक ही निडल होती है, उसमें एक हुक होता है और उसी के थ्रू क्या होता जाता है, वस्त्र बनता जाता है। ऐसे ही उद्योग जो धंधे, जो बड़े बड़े उद्योग होते हैं वस्त्रों के, उसमें भी एक सुई होती है, उसमें हुक लगा होता है और उस हुक के थ्रू क्या होता है कि हमारी स्वेटर वगैरह वहां से तैयार होके आ जाती है। तो एक बार देख लेते हैं इनको कि इनके बने हुए वस्त्र होते कैसे हैं, हमें लाभ क्या क्या होते हैं, यानी अगर हम इस विधि से वस्त्र बनाएंगे तो कौन कौन से लाभ होंगे। तो इनके वस्त्र कैसे होते हैं, ज्यादातर इस विधि से बने हुए वस्त्र कैसे होते हैं, गर्माहट प्रदान करते हैं। कैसे होते हैं, गर्माहट प्रदान करते हैं। और कैसे होते हैं, तो आरामदायक होते हैं, आरामदायक होते हैं, सिकुड़ते नहीं है, यानी इनमें सिलवट नहीं पड़ती है। आप कभी स्वेटर को इस तरह से रख दीजिए, चाहे कितने ही दबा के रख दिए, जब आप उसको बाद में उठाएंगे तो ये ज्यों की त्यों निकल आती है, इनमें कोई सिलवटें नहीं पड़ती। अगर आप इस विधि से वस्त्र बना रहे हैं तो इनमें क्या होगा, सिलवट नहीं पड़ती, यानी सिलवट या सिकुड़न रोधी होते हैं, सिलवट नहीं पड़ती।
और क्या इसमें खासियत हो सकती है? इनमें लोचमयता पाई जाती है। क्या पाई जाती है? लोचमयता, यानी ये मुड़ जाते हैं आसानी से, कड़क नहीं होते हैं। आप स्वेटर को लीजिए आराम से, चाहे जैसे मोड़ के और लपेट के उसको रख सकते हैं। क्या पाई जाती है? तो पर्याप्त लोचमयता पाई जाती है। तो knitting विधि से ये तो हमारे लाभ हुए कि इससे, इस विधि से अगर हम वस्त्र तैयार करेंगे तो हमारे क्या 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 इसमें पाई जाएगी? तो गर्माहट पाई जाएगी, आरामदायक होंगे, सिलवट भी कम पड़ेगी और क्या होगी, लोचमयता भी पाई जाएगी। अगर हानियां देखेंगे, हम हम knitting ना करके हम weaving मेथड से बनाए, ताने बाने से वस्त्र बनाए, और उसकी अपेक्षा हम क्या बना रहे हैं, knitting, यानी एक ही धागे से प्रयोग करके वस्त्र बना रहे हैं। तो हमने लाभ के यानी गर्माहट वाले वस्त्र किससे बनते हैं, इसी विधि से बनते हैं। लेकिन अगर हम weaving मेथड की अपेक्षा इनकी हानियां देखें कि इस विधि से अगर हमने वस्त्र बनाए तो हानि कौन कौन सी हो सकती है, तो कौन कौन सी हानि हो सकती है, हानियां क्या क्या हो सकती हैं इससे, ये देख लेते हैं एक बार। तो हानियों में हम सबसे पहले क्या देखेंगे कि इसके वस्त्र क्या होते हैं, लटक जाते हैं। क्या हो जाते हैं, लटक जाते हैं। अब लटक जाते का मतलब वही है कि आप अपने स्वेटर को धुलिए, आपने सूखने के लिए डाल दी तो वो जितनी लंबी नहीं, जितनी बड़ी नहीं थी उतनी क्या हो गई, लटक गई, यानी फैल गई नीचे की तरफ। यानी ये वस्त्र क्या होते हैं, आसानी से लटक जाते हैं। आपने स्वेटर की जो जैसे ही आपने धुल के डाला तो वो क्या हो गई, और लंबी हो गई, राइट। तो क्या हुई, एक तरह से लटक गई। तो इस वस्त्र क्या हो जाते हैं, लटक जाते हैं, रोए उभर आते हैं, रोए भी निकल आते हैं, रोए उभर आते हैं। और क्या पाया जाता है इसमें, इसमें सिकुड़ने की क्षमता भी पाई जाती है। यहाँ सिलवट की बात हो रही थी कि इसमें सिलवट नहीं पड़ती, यानी उसको आप दबा के रख दीजिए, उसमें कोई सिलवटें नहीं पड़ेगी। जैसे हमारे कॉटन के वस्त्र होती है, ताने बाने से जो हम बना रहे थे, इन वस्त्रों को अगर आप रख देंगे तो इनमें जो तो सिलवट पड़ जाती है। लेकिन अगर आप knitting विधि से वस्त्र बना रहे हैं, रेशा कोई भी होगा तो इनमें क्या होगी, जल्दी आसानी से सिलवटें नहीं पड़ेंगे। लेकिन सिकुड़ने का गुण इनमें पाया जाता है, यानी आप इनको धुल के डाल दीजिए तो जो हमने जितनी लंबाई ली थी उस लंबाई से क्या हो जाएंगे, ये वस्त्र अपनी लंबाई से पांच परसेंट सिकुड़ जाएंगे। वही अगर हम weaving विधि से वस्त्र तैयार कर रहे हैं, हम ताने बाने से विधि के द्वारा अगर वस्त्र तैयार करेंगे तो कितने परसेंट सिकुड़ते हैं, दो परसेंट सिकुड़ते हैं। क्वेश्चन इस तरह से पूछेगा कि knitting विधि से बने हुए वस्त्र कितने परसेंट सिकुड़ सकते हैं, तो कितने परसेंट सिकुड़ जाते हैं, सिकुड़ जाते हैं ये वस्त्र, सिकुड़न पाई जाती है यानी सिकुड़ जाते हैं। और कितने परसेंट सिकुड़ जाते हैं, तो पांच परसेंट सिकुड़ जाते हैं। और अगर weaving विधि से आप देखेंगे वस्त्र तो कितने परसेंट सिकुड़ते हैं, सिर्फ दो परसेंट सिकुड़ते हैं। यानी weaving की अपेक्षा knitting से बने हुए वस्त्र ज्यादा सिकुड़ते हैं, राइट। फिर हम आगे बात करेंगे इसमें कि और इसमें क्या खासियत पाई जाती है।
इसके बने हुए वस्त्रों में एक हानि और होती है कि इसमें जो फंदा होता है, अगर एक फंदा छूट जाता है, अगर एक फंदा ही आपका छूट जाएगा तो क्या हो जाएगा, फंदा छूटने पे क्या हो जाता है, छेद हो जाता है। क्या हो जाता है, छेद हो जाता है। और छेद जो है धीरे धीरे छेद क्या हो जाता है, बड़ा हो जाता है। आपने देखा होगा ना, मम्मी लोग जो स्वेटर बनाती हैं, कभी उनका एक फंदा मिस हो जाए, एक फंदा मिस हो जाएगा तो वहां छेद बन जाएगा और धीरे धीरे वो स्वेटर जहां से फंदा मिस हुआ होगा वहीं से क्या होगा, खुलना शुरू हो जाती है। यानी आप एक धागा पकड़िए और पूरी स्वेटर को खोल सकते हैं, राइट। यानी इसमें एक फंदा मिस हो जाता है तो उसमें छेद हो जाता है और वही छेद क्या होता है, बड़ा रूप ले लेता है। यानी एक फंद एक ही धागे से बना हुआ है तो बिल्कुल एक फंदे से उसका पूरा कॉन्टेक्ट होता है, राइट। तो ये क्या है, इसकी एक हानियां हैं और ये क्या है, इसके लाभ है, राइट। चलिए आगे देखते हैं कि इसमें और क्या होता है। इसमें जब हम जो हमारी अभी हमने बात की थी ना कि हम बड़े बड़े उद्योगों में अगर वस्त्र बनाएंगे तो सुइयों का प्रयोग करते हैं। सुई हमारी कैसी होती है, हुक वाली होती है, राइट। तो आज हम देखेंगे कि जो हमारी निडल प्रक्रिया से वस्त्र बन रहे हैं उसमें कितने प्रकार की सुइयों का प्रयोग करते हैं। तो चलिए देखते हैं कितने प्रकार की सुइयों का प्रयोग करते हैं, राइट। knitting प्रक्रिया में कितने प्रकार की वस्त्रों के बनाने में कितने प्रकार की सुइयों का प्रयोग करेंगे। जो की जाने वाली सुइयां कितने प्रकार की है, तो ये सुइयां हमारी कितने प्रकार की है, तीन प्रकार की सुइयां, राइट। कितने प्रकार की सुइयों का प्रयोग कर सकते हैं आप, तीन प्रकार की। कौन कौन सी हैं, ब्रांडेड सुइयां, ब्रांडेड सुई, इनको एक नाम से और जानते हैं। आप लोग को याद रखना है कि कौन कौन सी सुइयां हैं जो इनमें प्रयोग की जाती हैं। ब्रांडेड सुइयां, इनको स्प्रिंग सुइयां भी कहते हैं। क्या कहते हैं, स्प्रिंग सुइयां। इनकी खासियत देखना है कि इनसे अगर वस्त्र बनाएंगे तो किस प्रकार के वस्त्र बनेंगे, अच्छे वस्त्र बनेंगे, मोटे वस्त्र बनेंगे। इनके लिए हम जो धागा प्रयोग करेंगे वो कैसा धागा हम प्रयोग कर सकते हैं, इनमें मोटा धागा प्रयोग कर सकते हैं कि पतला धागा प्रयोग कर सकते हैं। वस्त्र बनेंगे तो कौन से वस्त्र बनेंगे, राइट। दूसरी हमारी सुइयां होती है लेंस सुइयां। कौन सी होती है, लेंस सुइयां। हम लेंस सुइयों का प्रयोग करते हैं, राइट। फिर इसमें देखेंगे कि लेंस सुइयों से कैसे वस्त्र बनते हैं। और तीसरी होती है हमारी कंपाउंड सुइयां। कंपाउंड सुइयां, तो कंपाउंड सुइयां एक नाम से और जानते हैं संयुक्त, कंपाउंड मतलब संयुक्त हो रहा है, कंपाउंड सुइयां या संयुक्त सुइयां।
ये तो हमने ये देखा कि हमारी कितने प्रकार की सुइयां प्रयोग होती हैं, तीन प्रकार की होती हैं। कौन कौन सी होती है ये आपको याद रखना है कि ब्रांडेड सुइयां, लेंस सुइयां और कंपाउंड सुइयां। ये हमारे किस विधि में आ रही हैं, हमारी knitting प्रक्रिया में आ रही है। knitting प्रक्रिया से आप वस्त्र बनाने जाएंगे तो हम तीन प्रकार की सुइयां करेंगे। कौन कौन सी है हमारी, ब्रांडेड सुइयां, लेंस सुइयां और कंपाउंड सुइयां, जिनको हम संयुक्त सुइयां भी कह रहे हैं। ब्रांडेड को हम एक नाम से और जानते हैं, क्या कहते हैं, स्प्रिंग सुइयां। चलिए एक एक करके थोड़ा थोड़ा इनके बारे में समझ लेते हैं कि हमारे वस्त्र कैसे बनेंगे। तो सबसे पहले हम किसकी बात करेंगे, ब्रांडेड की। ब्रांडेड सुई की बात करेंगे। इससे अगर हम वस्त्र बनाएंगे तो कैसे वस्त्र तैयार होंगे, इससे वस्त्र कैसे तैयार होंगे, इसको पहले तो ये देख लेते हैं इसका नाम क्या है, तो इसको नाम को भी याद रखना है कि चाहे ब्रांडेड करके दे दे, चाहे स्प्रिंग सुई के नाम से दे दे, आपको समझ जाना है किसकी बात कर रहा है, हमारी ब्रांडेड सुइयों की ही बात कर रहा है। इसमें आप धागा कैसा प्रयोग करेंगे या फिर इसमें वस्त्र कैसे बनेंगे, तो वस्त्र कैसे बनते हैं, सस्ते वस्त्र बनते हैं, यानी कैसे आप खरीदने जाएंगे इनके बने हुए वस्त्र, किस रेट कैसा होगा, सस्ता होगा। अब ऑब्जेक्ट की बात है, सस्ते होंगे तो कैसे होंगे, सरल होंगे, सरल वस्त्र बनते हैं, सरल वस्त्र बनते हैं। और सरल के साथ साथ कैसे बनते हैं, मोटे वस्त्र बनते हैं। कैसे वस्त्र बनते हैं, मोटे वस्त्र बनते हैं, राइट। फिर आप बात करेंगे कि इनमें जो सूत होता है वो कैसा उपयोग किया जाता है, तो इनमें पतले सूत का उपयोग किया जाता है, पतले धागे का प्रयोग किया जाता है। इनको बनाने में जो सुई होती है उनमें जो धागा चलता होगा कैसा चलता होगा, पतला धागा चलता होगा, राइट। और क्या होता है इसमें, स्प्रिंग बियरेड कहते हैं इसको, याद रखना है नाम, बियरेड। क्या कह रहे हैं, स्प्रिंग बियरेड, ओके। सुई या ये देखा आपने जो हमने क्या किया, ब्रांडेड या स्प्रिंग बियरेड सुइयों से प्रयोग से बगैर वस्त्र तैयार किए तो कैसे वस्त्र बने, सस्ते और सरल वस्त्र बने। फिर हमारे वस्त्र कैसे बने, मोटे रहेंगे और उनका सूत कैसा रहेगा, पतला रहेगा, राइट। अब हम आगे देखेंगे लेंस सुइयों के बारे में कि लेंस सुइयों से बने वस्त्र कैसे होंगे। दूसरी सुइयां हमारी कौन सी है, लेंस सुइयां। लेंस सुइयां, लेंस सुइयां कैसी होंगी, इनके बने हुए वस्त्र, यानी इसमें सूत कैसा प्रयोग करेंगे, पतला सूत का प्रयोग करते हैं, पतले सूत का प्रयोग करेंगे, पतले धागे का प्रयोग करेंगे। फिर इनसे वस्त्र कैसे बनते हैं, तो वस्त्र कैसे बनते हैं, अगर ये सुइयों को चलने की बात करें, यानी ये सुई वस्त्र जो सुइयां हैं जो कैसे चलती हैं, तो ये सुइयां कैसे चलती हैं, ये सुइयां जो है जैसे ना आदर्शात्मक सुइयां कहलाती हैं, यानी इनको मशीन में लगा दिया जाता है, एक पट्टी में ऐसे लगी होती हैं, और ये इनको चलाने के लिए क्या किया जाता है, कंप्यूटर से पूरा इनको कनेक्ट यानी नियंत्रण किससे कर सकते हैं, कंप्यूटर से कनेक्ट कर सकते हैं, कंप्यूटर से नियंत्रण किया जाता है। ये आदर्शात्मक सुइयां मानी जाती हैं। बिजली से चलने वाले उद्योगों में ज्यादातर इनका प्रयोग किया जाता है। तो ये कैसे चलती हैं, बिजली उद्योगों में, यानी बिजली से चलती हैं। कैसे चलती हैं, बिजली से।
बिजली से चलेंगी। और इनको नियंत्रण किससे किया जाता है? कंप्यूटर से किया जाता है। किससे किया जाता है? कंप्यूटर से। कंप्यूटर से नियंत्रित कर सकते हैं। कैसी सुइयां कहलाती हैं? आदर्शात्मक सुइयां कहलाती हैं, आदर्शात्मक। अगर बात करें कि इनके वस्त्र कैसे बनते या फिर इन सुइयों में इनका आकार कैसा होता है, लगी कैसी होती हैं। मान लीजिए ये हमारी पट्टी है और इसमें क्या है, सुइयां लगी हुई हैं, इस तरह से, इस तरह से सुइयां लगी हुई हैं, इस तरह से सुइयां, ये हुक बने हुए हैं, इसमें क्या हो रहा है, इनसे वस्त्र तैयार हो रहे हैं। ये क्या है, ये इनको क्या कहते हैं, इनका आकार कैसे होता है, तो कैसे होता है इन सुइयों का उंगली जैसे आकार होता है। कैसा होता है? उंगली जैसा, अंगुली जैसा होता है। और इनको इसलिए क्या कहते हैं, उंगली जैसी संरचना पाई जाती है, बिल्कुल उंगली जैसी है, इसलिए इनको एक नाम से और जानते हैं। क्या कहते हैं इनको? स्विंगिंग, क्या कहते हैं इनको? स्विंगिंग फिंगर्स। क्या कहते हैं? स्विंगिंग फिंगर्स कहते हैं। क्या कहते हैं इनको? स्विंगिंग फिंगर्स कहते हैं। तो आपने देखा इसमें जो सुइयां हैं वो किस तरह से हैं, जो हमारी सुइयां हैं उंगली जैसे हैं, और उनको इस, इस नाम से इसलिए जाना जाता है क्योंकि ये उंगली जैसी दिखाई देती हैं, इस तरह से लगी रहती होंगी मशीन में, इसलिए इनको क्या कहते हैं, इनको कहते हैं स्विंगिंग फिंगर्स कहते हैं। किनको कहते हैं? लेंस सुइयों कहते हैं। ये कॉपरेट किससे की जाती है, ये नियंत्रित किससे की जाती है, तो कंप्यूटर के द्वारा नियंत्रित होती हैं, और कंप्यूटर के द्वारा नियंत्रित होने के साथ साथ ये बिजली से चलती हैं, बिल्कुल तभी तो कंप्यूटर से नियंत्रित होंगी, तो और बिजली से भी चलती हैं, आदर्शात्मक सुइयां होती हैं। और क्या होता है, इनके सूत कैसे होते हैं, पतले, यानी सूत, पतले सूतों का प्रयोग किया जाता है। वस्त्र कैसे बनते हैं, बिल्कुल हल्के वस्त्र बनाए जाते हैं इनसे। और इनको जो, जो क्या कह लेते हैं, इनकी जो सुइयों का और यानी जो लेंस सुइयां हैं, ये क्या है हमारी एक तरह से उंगली आकार की सुइयां होती हैं। फिर इसमें आप एक नाम, एक आपको शब्द सुना होगा गॉज, गॉज भी कह सकते हैं, कट भी कह सकते हैं, ये हम बाद में भी बता सकते हैं, लेकिन एक बार यही बता देते हैं कि इनके जो बीच, सुइयों के जो बीच में जो स्थान पाया जाता है, खाली स्थान, इसको किस नाम से जानते हैं, गॉज के नाम से। कभी आपसे इस तरह से क्वेश्चन पूछ ले, गॉज या कट क्या है, कट भी कहते हैं इसको, तो गॉज या कट क्या है, तो गॉज या कट क्या है, सुइयों के बीच का खाली स्थान क्या कहलाता है, गॉज या कट कहलाता है। कभी क्वेश्चन इस तरह से पूछ ले कि सुइयों के नोक या पट्टी को गॉज कहते हैं या सुइयों के हुक को गॉज कहते हैं, तो आप ध्यान रखिएगा कि सुइयों, दो सुइयों के बीच में जो स्थान होता है, खाली स्थान होता है, उसको क्या कहते हैं, गॉज कहते हैं। और जितना अधिक गॉज होगा, यानी पट्टी, सुइयों की पट्टी में जितना अधिक गॉज होगा, वस्त्र कैसा होगा, उतना महीन होगा, बिल्कुल महीन होगा, क्योंकि इनमें जितने ज्यादा गॉज होंगे, देखिए इस तरह से अभी हमारी पट्टी है, इसमें अगर चार सुइयां हैं तो इसमें गॉज बहुत कम होंगे, यानी खाली स्थान बहुत कम होगा। बहुत कम होगा तो हमारा वस्त्र कैसे बनेगा, निम्न क्वालिटी का बनेगा। लेकिन इसमें अगर अधिक सुइयों का प्रयोग किया गया है तो इसमें अधिक ज्यादा गैप, इसमें गैप बहुत होंगे, रिक्त स्थान बहुत होंगे। जब रिक्त स्थान बहुत होंगे तो सुई यानी इसमें वस्त्र कैसा बनेगा, एकदम महीन वस्त्र तैयार होगा, एकदम अच्छी क्वालिटी का वस्त्र तैयार होगा। ओके, चलिए हम अगली सुई की बात कर लेते हैं कि अगली सुई हमारी कौन सी है। तो अगली सुई हमारी कौन सी है, कंपाउंड सुई। क्या है हमारी, कंपाउंड। कंपाउंड सुइयां एक नाम से और जानते हैं, संयुक्त। कंपाउंड को क्या कहते हैं, संयुक्त सुइयां। इनसे वस्त्र कैसे बनते हैं, ये चलती कैसी हैं, तो ये कैसे चलती हैं, तीव्र गति से चलती हैं, तीव्र गति से चलने वाली होती हैं, तीव्र गति से चलने वाली, राइट। फिर इनमें जो वस्त्र होते हैं वार्प knitting से मशीनों में उपयोग की जाती है। इन मशीन इन सुइयों का उपयोग कहाँ किया जाता है, तो आप देखेंगे आगे जाके कि वार्प knitting और weft knitting. Warp knitting मतलब ताने के रूप में बुनाई हो रही है, weft knitting मतलब बाने के रूप में बुनाई हो रही है। तो जो हमारी कंपाउंड सुइयां हैं वो किसमें प्रयोग की जाती हैं, हमारी किसमें की जाती हैं, वार्प knitting की मशीनों में। यानी जो हम वार्प knitting करेंगे उस उन मशीनों में कौन सी सुइयां लगेंगी, तो हमारी कौन सी लगेंगी, कंपाउंड लगेंगी। बल्कि जबकि हम लेंच और जब हमने लेंच और ब्रांडेड की बात की थी तो उसमें क्लियर नहीं कहा कि ये वेप्ट में लगेंगी कि वार्प मशीनों में लगेंगी। लेकिन इन मशीनों का क्लियर है कि जो संयुक्त मशीनें हैं, जो संयुक्त सुइयां हैं, जो कंपाउंड सुइयां हैं, उनका प्रयोग कहाँ किया जाता है, वार्प मशीनों में। जैसे हमारी कौन कौन सी वार्प मशीनें हैं वो भी देख लेंगे। रेसेल हो गई हमारी, मेलेनीज हो गई, ये हमारी कौन सी मशीनें आती हैं, ट्राइकोट है, ये किसमें आएंगी, हमारी वार्प मशीनों में आएंगी, वार्प knitting में आएंगी, राइट। तो ये इसमें इसका प्रयोग किसमें किया जाता है, वार्प मशीनों में, वार्प मशीनों में किया जाता है, वार्प knitting मशीनों में इसमें किया जाता है, वार्प knitting मशीनों में, राइट। अब वार्प knitting मशीनों से वस्त्र कैसे बनते होंगे एक बार देख लेते हैं। ये हमारी सुई लगी हुई है, राइट। इससे जो वस्त्र बनेंगे यानी कि ये किस तरफ जाएंगे बढ़ते हुए, इस तरह से बढ़ेंगे ये वस्त्र। कैसे बढ़ रहे हैं, इस तरह से बढ़ेंगे। अगर वही हमारे वस्त्र इस तरह से बढ़े तो क्या कहलाएंगे, weft knitting के। और अगर इस तरह से बढ़ रहे हैं तो क्या कहलाएंगे, वार्प knitting के वस्त्र कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे, वार्प knitting के वस्त्र। ओके, या मान लीजिए हमारी ये सुइयां लगी हुई हैं और इस तरह से हमारे वस्त्र क्या हो रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं। ये सुइयां लगी हैं और ये वस्त्र बढ़ते जा रहे हैं। तो ये किस में किससे बढ़ रहे हैं हमारे, ये कंपाउंड सुइयों से बढ़ रहे हैं। और कैसी विधि है ये, वार्प वार्प knitting या इसको बेल्स knitting भी कहते हैं, ताना knitting या ताना बुनाई भी कहते हैं। ओके, ये वाली कौन सी होती है? बाना, जिसको हम बाने वाली उसमें पढ़ेंगे। ओके, चलिए देखते हैं, ये तो हमारी सुइयों की बात हो गई। अब हम आगे बात करेंगे अपने knitting के प्रकार की। किसकी बात करने वाले हैं? knitting के प्रकार की। knitting कितने प्रकार की? अभी तक हमने क्या देखा? हमने ये देखा कि हमने धागे से वस्त्र बनाए और धागे से वस्त्र बना के हमने चार प्रकार की विधियों का प्रयोग किया। चार प्रकार की विधियों में हमने देखा knitting से वस्त्र बनाना, weaving से, और कम, जो हमारी फ्लोटिंग विधि थी और लेस विधि थी। अब सबसे पहले हमने विधि देखी थी knitting विधि। knitting विधि से जब हमने वस्त्र बनाए तो देखे कैसे विधि, कैसे वस्त्र बन रहे हैं। एक ही धागे से पूरे वस्त्र को कंप्लीट किया जा रहा है। एक ही धागे से जो पंक्ति उठाई जा रही है उसमें फंदे निकाले जाते हैं, उन्हीं फंदों को दूसरी जो पंक्ति तैयार उन्हीं फंदों पे की जाती है। धीरे धीरे वस्त्र ऐसे फंदे बाई फंदे, यानी फंदे के ऊपर फंदे डाले जाते हैं और एक ही धागे से पूरा वस्त्र कंप्लीट हो जाता है। इसमें जो हमारी जो उद्योग धंधों में जो यानी उद्योग जो होते हैं बड़े बड़े, उनमें अगर आप इस विधि के प्रयोग कर रहे हैं तो इसमें सुइयों का प्रयोग होता है, जो कैसी होती हैं, हुक वाली सुइयां होती हैं, हुक निडल होती हैं। हुक निडल में आपने ये देखा कि हमारी तीन प्रकार की सुइयां थी। तीन प्रकार की कौन कौन सी सुइयां थी? तो ब्रांडेड सुइयां थी जिनसे हम मोटे वस्त्र बना रहे थे, सस्ते वस्त्र बना रहे थे। अच्छे वस्त्र बनाने के लिए हमने लेंथ सुइयों का प्रयोग किया, जिनमें हम पतले सूतों का प्रयोग करके और हल्के वस्त्र बना रहे थे, बहुत अच्छे वस्त्र बन रहे थे। फिर हमने तीसरा क्या देखा, तो तीसरा हमने देखा कंपाउंड सुइयां। कंपाउंड सुइयां का प्रयोग हम वहां कर रहे थे जहां हमें वार्प knitting करनी थी। वार्प knitting मशीनें जो होंगी, जो हम जिनको अभी आगे पढ़ेंगे, तो उनमें किस कौन सी सुइयों का प्रयोग करते हैं, अगर आप इस तरह से क्वेश्चन पूछे तो आप ध्यान रखिएगा कि जो हमारी वार्प knitting होती है उनमें हमारी कौन सी सुइयां लगती हैं, तो कंपाउंड सुइयां या संयुक्त सुइयां लगती हैं, राइट। फिर हम आप देख रहे हैं knitting के प्रकार, यानी knitting कितने प्रकार से की जा सकती है। क्या देखेंगे? knitting के प्रकार। जब knitting के प्रकार की बात करते हैं तो knitting कितने प्रकार से की जाती है? दो प्रकार से की जाती है, वही जो अभी आपने देखा था, यानी कि weft knitting और वार्प knitting. क्या होती है? वार्प knitting, वार्प knitting और दूसरी हमारी क्या है? Weft knitting. Weft knitting. Warp knitting हमारी क्या होती है, एक बार देख लीजिएगा। इसको क्या कहते हैं हम? ताना बुनाई कहते हैं, ताना बुनाई। और हमारी इसको क्या कहते हैं, weft knitting को क्या कहते हैं? बाना बुनाई, बाना बुनाई। अब आप कहेंगे कि इसमें ताने बाने कैसे आ गए? अगर आप weaving की बात करेंगे तो आप उसमें सीधे ऐसे ताने लगाएंगे और ऐसे बाने लगाते जाएंगे, इस तरह से लगेंगे, राइट। ये तो हमारी किस में आएगी, हमारी weaving प्रक्रिया में आएगी, जब हम सेकंड वाली प्रक्रिया पढ़ेंगे। लेकिन यहाँ हम knitting की बात कर रहे हैं तो knitting में इस तरह से बुनाई नहीं की जाती है। इसमें क्या किया जाता है, एक ही धागे को लिया जाता है और एक ही धागे से वस्त्र बनाए जाते हैं। अगर आप बा, वार्प knitting से वस्त्र बनाएंगे तो, तो इसमें कैसे वस्त्र बनेंगे, इसके वस्त्र कैसे बनेंगे, ऐसे, मतलब इस तरह से, इस तरह से बढ़ते हुए जाएंगे, ऐसे बढ़ते जाएंगे, लंबाई में बढ़ेंगे, इसकी लंबाई को क्या करेंगे, निर्धारित करेंगे इस तरह से।
कैसे वस्त्र बनेंगे? इस तरह से बुनाई की जाएगी, राइट। ये किसमें आएगी हमारी? वार्प या ताना बुनाई में। अगर हम बाने बुनाई की बात करें, अगर हम इसमें वस्त्र बनाएंगे तो कैसे बनेंगे, इसके वस्त्र कैसे बनेंगे? तो इस तरह से, इस तरह से बढ़ते जाएंगे, यानी इसकी लंबाई कैसे बढ़ेगी, ऐसे, राइट। ये हमारी क्या कहलाएगी? वार्प knitting या बाना बुनाई। क्या कहलाएगी? बाना बुनाई कहलाएगी। ओके, तो आपने देखा हमने knitting कितने प्रकार की देखी, दो प्रकार की, weft knitting, warp knitting और weft knitting. अब हम पढ़ने वाले हैं सबसे पहले क्या, वार्प knitting. वार्प knitting क्या होती है, वार्प knitting में किन मशीनों का प्रयोग किया जाता है या कौन कौन सी विधियां प्रयोग में की जाती है, ये देखेंगे। तो हमने सबसे पहले किस पे बात करने वाले हैं, वार्प knitting पे। वार्प knitting, वार्प knitting क्या है? वार्प knitting में हम तीन प्रकार की विधियों का प्रयोग करते हैं। एक बार नाम देख लेते हैं एक साथ, कौन कौन सी विधियां हैं हमारी, आप लोग इनको नोट करते जाइएगा। रेसेल विधि क्या होती है, रेसेल विधि या रेसेल बुनाई कहते हैं इसको, रेसेल बुनाई। इन विधि देखिए जो हमारी बुनाइयां हैं ना, रेसेल, ये एक तरह की मशीनों का नाम है, मशीनों को ही इन्हीं के नाम से नाम रख दिया गया है। यानी आपने रेसेल नाम की मशीन खरीदी और इससे अगर knitting की तो क्या कह दिया, रेसेल बुनाई है, राइट। आपने ट्राइकोट नाम की मशीन खरीदी और उससे अगर बुनाई की तो क्या नाम रख दिया, ट्राइकोट बुनाई। ओके, तो मशीनों के नाम से ही इन बुनाइयों को जाना जाता है। तो क्या है हमारी रेसेल बुनाई, मेलेनीज बुनाई, मिलेनीज बुनाई बुनाई या इनको मशीन भी कहते हैं, मेलेनीज मशीन। एक होती है हमारी ट्राइकोट, क्या होती है, ट्राइकोट। ट्राइकोट बुनाई भी कह सकते हैं और मशीन भी कह सकते हैं। अगर मशीन करके दे तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि इन्हीं का नाम क्या है, मशीन है। यानी मशीनों से जो बुनाई की जाती है उनको क्या कह दिया जाता है, उनके नाम से बुनाइयों को रखा जाता है। तो ये तो हमने तीन प्रकार की इनकी बुनाइयां देखी। सबसे पहले हम बात करने वाले हैं रेसेल बुनाई की। रेसेल बुनाई क्या कहलाती है, इसको और किस नाम से जानते हैं, अगर इस तरह से क्वेश्चन पूछ ले तो आपको याद रखना है कि रेसेल को और क्या कह सकते हैं आप, तो इसको क्या कह सकते हैं, इसके वस्त्र कैसे बनेंगे रेसेल के, रेसेल बुनाई, रेसेल बुनाई और रेसेल बुनाई से वस्त्र कैसे बनेंगे, इसके वस्त्र यानी इस वस्त्र के नमूने कैसे होंगे, इनसे जो वस्त्र बनाए जाएंगे, इनसे जो नमूने बनाए जाएंगे वो कैसे होंगे, इनके वस्त्र कैसे होंगे, नमूने और डिजाइन वाले होंगे। कैसे होंगे इनके जो वस्त्र होंगे, कैसे होंगे, नमूने उसमें दिखाई देंगे, नमूने दिखाई देंगे और कैसे होंगे, डिजाइन वाले होंगे। इनसे बने हुए वस्त्र कैसे होंगे, नमूने और डिजाइन वाले, राइट। ये इनकी एक खासियत हो गई। दूसरी खासियत क्या है, दूसरी विशेषता इसमें क्या है, इनका उपयोग कहाँ कर सकते हैं, यानी फिलामेंट, आपने फिलामेंट का मतलब समझ रहे हैं ना कि फिलामेंट मतलब हो लंबे रेशे, फिलामेंट और एक था स्टेपल। क्या होता है? स्टेपल। स्टेपल फिलामेंट वो रेशे होते हैं जो लंबे, यानी जिनका जो बहुत लंबाई जिनकी ज्यादा होती है, जिनको हम मीटर में काउंट करते हैं। हमारे जो स्टेपल होते हैं जो इंच में काउंट किए जाते हैं, बहुत छोटी लंबाई होती है, बहुत कम लंबाई होती है जिनकी। तो इन दोनों रेशों से बने हुए धागे होते हैं जो, इन दोनों रेशों से बने धागे और उन धागों से अगर वस्त्र बनाएंगे तो किस मशीन का प्रयोग करेंगे? नीटल बुनाई में अगर वस्त्र बना रहे हैं तो कौन सी मशीन उठाएंगे आप? रेसेल मशीन का प्रयोग करेंगे या रेसेल बुनाई इसको कहेंगे। यानी आप स्टेपल और फिलामेंट दोनों प्रकार के धागों से क्या बना सकते हैं? रेसेल बुनाई कर सकते हैं। स्टेपल और फिलामेंट रेशों से बना के धागे। अब देखिए, आप स्टेपल से धागे बनाएंगे तो क्या कहलाएंगे? स्पेन यान कहलाएंगे। छोटे छोटे धागा, छोटे छोटे रेशों से आपने धागा तैयार किया, जिनको क्या नाम दिया? स्पर्न यान नाम दिया। वही आप फिलामेंट से अगर धागा बना रहे हैं तो लंबा रेशा कहलाएगा, लंबा धागा होगा, उससे वस्त्र बनाएंगे। तो अगर दोनों प्रकार के वस्त्र बनाना है आपको एक ही मशीन से, तो किसका प्रयोग करेंगे? रेसल बुनाई का प्रयोग करेंगे, राइट। फिर इसमें और क्या खासियत पाई जाती है, इनके वस्त्र क्या कैसे होते हैं? तो इनके वस्त्र जो होते हैं कैसे होते हैं? सुंदर होते हैं, बिल्कुल नमूने हैं और डिजाइन है तो सुंदर तो होंगे। तो कैसे होते हैं? सुंदर होते हैं। सुंदर होने के साथ साथ कैसे होते हैं? जालीदार होते हैं। जालीदार यानी जो मछली पकड़ने का जो जाल होता है, आपने नेट देखा है ना, आप नेट के जो दुपट्टे लेते हैं, नेट के जो सूट खरीदते हैं, नेट की साड़ियां देखे हैं, किस बुनाई के बने हुए हैं, यानी इनका जो बने होते हैं वो किस तरह से बने होंगे? एक तरह से इस तरह से बने होंगे, है ना। यानी क्या पाए जा रहे हैं, ये जाली जैसी पाई जाती है इनमें, इस तरह से जाली पाई जा रही है। और ये कैसे बुनाई दिखाई दे रहे हैं? जालीनुमा। यानी कैसे होंगे ये? जालीदार होंगे। कैसे होंगे? जालीदार। इनकी एक विशेषता ये भी है कि जालीदार और डिजाइन, जालीदार डिजाइन वाले होंगे, राइट। अब ये तो हमारी इनकी विशेषता हो गई। अब हम इनसे अगर वस्त्र, इनके वस्त्र खरीदने जाएं मार्केट में, तो कौन कौन से हमें इनके रूप में वस्त्र मिलेंगे? बने हुए वस्त्र कैसे कौन कौन से मिल सकते हैं? तो नेट होता है जो जो हम नेट खरीदते हैं, जो हम लेस खरीदते हैं, वो भी इनकी बनी हुई हो सकती है हमारे। और क्या हो सकते हैं? ड्रेपरी हो सकता है, ड्रेपरी हो सकता है, ड्रेपरी वस्त्र भी हो सकता है, पर्दे भी हो सकते हैं, पर्दे भी आप इसके खरीद सकते हैं। और क्या खरीदेंगे? बैग भी इसके बने होते हैं, बैग भी बने होते हैं। क्या बना होता है? पर्दे, बैग। और क्या ले सकते हैं इसके? मछली पकड़ने का जाल, मछली पकड़ने का जाल।
कुल मिला के आप ये देखिए, जो हमारे नेट जैसी संरचना पाई जा रही है ना, जिनमें जालीनुमा संरचना पाई जा रही है, किस मशीन के बने होंगे? रेसेल बुनाई के बने होंगे। इनकी एक विशेषता है कि कैसे जाएंगे, हमारे नेट या जालीनुमापन पाए जाएंगे। ओके, सुंदर भी है, डिजाइन भी है, नमूने भी इनमें दिखाई दे रहे हैं, राइट। तो ये हमारी कौन सी मशीन कंप्लीट हो गई? रेसेल बुनाई। अगली बुनाई की बात करते हैं जब हम, दूसरी बुनाई हमारी क्या है, इसको एक नाम से और जाना जाता है। ये तो बहुत खास क्वेश्चन है कि रेसेल बुनाई को और किस नाम से जानते हैं। रेसेल बुनाई को किस नाम से जानते हैं? तो एक नाम से और जानते हैं, इसको कहते हैं डिजाइनों की रानी। क्या कहते हैं? डिजाइन की, डिजाइनों की रानी। अगर क्वेश्चन ये पूछ ले कि डिजाइनों की रानी किसे कहा जाता है, तो किसे कहा जाता है? रेसेल बुनाई को कहा जाता है। ओके, याद रखना है, डिजाइनों की रानी किसको कहा गया है? रेसेल बुनाई को। क्या कहा गया है? डिजाइनों की रानी। ओके, चलिए ठीक है, आगे देख लेते हैं अगला मेलेनीज। किस पे बात कर रहे हैं? मेलेनीज पर। मेलेनीज पर, मिलेनीज मशीन या मिलेनीज बुनाई कह रहे हैं इसको, बुनाई भी कह सकते हैं। मशीन के नाम पर इस बुनाई का नाम पड़ा है, राइट। ये क्या है, इसमें किस प्रकार के वस्त्र बनते हैं देख लेते हैं। किस प्रकार के वस्त्र बनके तैयार किए जा रहे हैं। तो इससे बने हुए वस्त्र कैसे होंगे, इसको एक नाम से और जानते हैं। अगर उसको रेसेल बुनाई को क्या कह रहे हैं, डिजाइनों की रानी कह रहे हैं, तो इसको क्या कहेंगे, बुने हुए वस्त्रों की रानी, राइट। याद रखना है उसको डिजाइनों की रानी, और इसको क्या कहते हैं, बुने हुए वस्त्रों की रानी। क्या कहते हैं इसको, बुने हुए, बुने हुए वस्त्रों की रानी। अब आपसे क्वेश्चन पूछे तो कंफ्यूज नहीं होना है कि बुने हुए वस्त्रों की रानी कौन है और डिजाइनों की रानी कौन है। तो किस नाम से जानते हैं? रेसेल बुनाई को क्या जानते हैं? डिजाइनों की रानी। मेलेनीज बुनाई को क्या जानते हैं? बुने हुए वस्त्रों की रानी। दोनों रानियां हैं, दोनों रानियों को याद रखना है। ओके, चलिए देखते हैं आगे। इसके वस्त्र कैसे बनते हैं? तो इसके उच्च कोटि के वस्त्र बनते हैं, बिल्कुल उच्च कोटि के बनते हैं, तभी तो उसको वस्त्रों की रानी कहा गया है ना। उसमें डिजाइनें अच्छी बन रही थी तो डिजाइनों की रानी कहा गया था। इसमें वस्त्र उच्च कोटि के बन रहे हैं तो इसको क्या कहेंगे, यानी इसको क्या कहेंगे, वस्त्रों की रानी। उच्च कोटि के वस्त्र बनते हैं, मजबूत भी होते हैं, बिल्कुल मजबूत होते हैं इसके बने हुए वस्त्र। और क्या खासियत पाई जाती है, बारीक भी होते हैं। कैसे होते हैं? बारीक होते हैं, आकर्षक भी होते हैं, आकर्षक होते हैं, इसीलिए इसको क्या कहा गया है, वस्त्रों की रानी कहा गया है। इस मशीन से केवल, यानी इसकी जो मशीन, इस मशीन से केवल पट्टीदार डिजाइनें बनती हैं। अगर डिजाइनों की बात करें तो कैसी बनती हैं, पट्टीदार डिजाइनें बनती हैं। अगर पट्टीदार डिजाइनों का प्रयोग करना है तो कौन सी मशीन का प्रयोग करेंगे आप, मिलेनीज का। पट्टीदार डिजाइन बनती हैं इससे, कैसी बनती हैं?
पट्टीदार डिजाइनें बनती हैं। और क्या खासियत पाई जाती है आपने देखा? आपने क्या देखा? मशीनों की रानी किसको कहा गया था? सॉरी, डिजाइनों की रानी रसेल को कहा गया था। बुने हुए वस्त्रों की रानी किसको कहा गया? मिलेनीज को कहा गया। क्यों? क्योंकि इसमें उच्च कोटि के वस्त्र बनते हैं, सुंदर भी होते हैं, आकर्षक भी होते हैं, मजबूत भी होते हैं और महीन भी होते हैं, यानी बारीक होते हैं। इसलिए क्या कहा जाता है इनको? बुने हुए वस्त्रों की रानी कहा जाता है। इसमें जो हमारी जो इनकी डिजाइन होती है कैसी होती है? पट्टीदार डिजाइनियां तैयार की जाती हैं मशीन से, राइट। और इसमें क्या खासियत पाई जाती है? इसमें कौन सी सुइयों का प्रयोग कर सकते हैं आप? तो कौन सी सुइयां लगाएंगे इसमें? इसमें जो हमारी मिलेनेज है इसमें कौन सी सुइयां बना लगाएंगे? कौन सी सुइयां लगाएंगे? तो कौन सी सुइयां का प्रयोग करते हैं हम इसमें? हम इसमें लेंच, अभी हमने सुइयां पढ़ी थी ना, लेंच और ब्रांडेड सुइयों का प्रयोग करते हैं। अब आप लेंच और ब्रांडेड सुइयों का उपयोग करेंगे तो लेंच से वस्त्र बनेंगे तो कैसे बनेंगे? हल्के बनेंगे, हल्के पतले, हल्के पतले वस्त्र बनेंगे। और अगर हम ब्रांडेड से बनाएंगे तो कैसे बनेंगे? मोटे। कैसे वस्त्र बनेंगे? मोटे वस्त्र बनेंगे, राइट। और इसमें क्या है? तो इसके जो वस्त्र बनते हैं वो कैसे बनते हैं? खड़ी खड़ी धारी के हौजरी वस्त्र बनते हैं। कैसे बनते हैं? खड़ी धारीदार, खड़ी धारीदार हौजरी के वस्त्र तैयार किए जाते हैं। हौजरी के वस्त्र किस मशीन से बनते हैं? हमारी मिलेनीज मशीन से। ओके, आपने क्या देखा? आपने ये देखा कि हमारी जो मिलेनीज मशीन है इससे हम अगर वस्त्र तैयार करेंगे तो कैसे बनेंगे? खड़ी धारीदार। और कौन से वस्त्र होंगे? तो हौजरी के वस्त्र इससे क्या होते हैं? तैयार किए जाते हैं, राइट। चलिए आगे देखते हैं हम ट्राइकोट मशीन या ट्राइकोट बुनाई कह रहे हैं जिसको। थर्ड बुनाई क्या है हमारी? ट्राइकोट, ट्राइकोट, ट्राइकोट बुनाई कह सकते हैं इसको और ट्राइकोट मशीन कह सकते हैं, क्योंकि ट्राइकोट मशीन से ही ट्राइकोट बुनाई की जाती है। इसमें क्या खासियत पाई जाती है? इसके वस्त्र कैसे होते हैं? तो इसको एक एक नाम से इसका अर्थ होता है, ट्राइकोट का अर्थ होता है एक तरह से, यानी आप इसको कहते हैं निट, निट यानी बुनाई करना। ट्राइकोट के एक नाम से और जानते हैं निट या बुनाई करना, राइट। अगर इनको एक तरह से कह सके इस किस शब्द से लिया गया है, तो ये किससे लिया गया है? हमारे फ्रेंच शब्द से लिया गया है, जिसका नाम क्या है? टेरिकॉटर। क्या है? टेरिकॉटर। और टेरिकॉटर का अर्थ क्या होता है? टेरिकॉटर का अर्थ क्या होता है? तो जिसका अर्थ होता है सभी प्रकार के knitting वस्त्रों को एक सामूहिक नाम होता है। क्या होता है? हमने सारे यानी सभी प्रकार के knitting वस्त्र होते हैं, जो वार्प knitting वस्त्र होते हैं, सारे क्वालिटी के जो जो हम वार्प विधि से सभी के सारे वस्त्र तैयार कर रहे हैं, तो warp knitting के सभी वस्त्रों को एक सामूहिक रूप से क्या कहते हैं? टेरी कॉटर कहते हैं। कभी क्वेश्चन इस तरह से पूछ ले कि warp knitting से बने हुए सामूहिक warp knitting से बने हुए वस्त्रों को सामूहिक नाम से क्या किस नाम से जानते हैं? तो किस नाम से जानते हैं? टेरी कॉटर के नाम से जानते हैं। ओके, चलिए देखिए आगे क्या कह रहा है। इस मशीन के बने हुए वस्त्र, यानी इसमें अलग अलग बुनाइयों से बने हुए वस्त्र होते हैं। कैसी बुनाइयां की जाती हैं? अलग अलग तरीके की बुनाई की जाती हैं, अलग अलग बुनाई की जाती है, अलग अलग बुनाई की जाती है, अलग अलग बुनाई से वस्त्र बनाए जाते हैं। और इसमें जो नमूने होते हैं वो कैसे होते हैं? छोटे भी होते हैं, छोटे से क्या हो जाते हैं, छोटे से छोटे से लेकर क्या होते हैं, छोटे से लेकर बड़े नमूने बनते हैं। यानी देखिए इसमें क्या है कि एक तो अलग अलग तरीके की डिजाइनें दी जा रही हैं। जब अलग अलग तरीके की डिजाइनें दी जाएंगी तो नमूने छोटे भी हो सकते हैं और बड़े भी हो सकते हैं। क्वेश्चन आपसे यहीं से उठाएगा कि हमारी टेरी टेरी ट्राइकोट मशीनें हैं उनसे किस प्रकार के नमूने तैयार किए जाते हैं, तो बिल्कुल छोटे और बड़े दोनों प्रकार के नमूने बनते हैं। इसको सामूहिक रूप से क्या कहते हैं? तो टेरिकॉटर कहते हैं। इसका अर्थ क्या होता है? तो निट या बुनाई करना होता है। ठीक, इनसे जो और क्या कहता है इसके बारे में कह रहा है, इसमें जो मशीन में जो सुइयां लगती हैं, यानी जिन सुइयों का प्रयोग किया जाता है उनसे जो, यानी इस मशीन में जो सुई होती है एक सौ अड़सठ इंच की, एक सौ अड़सठ इंच चौड़ा वस्त्र एक बार में तैयार कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं आप? 168 इंच अगर आपको वस्त्र एक बार में तैयार कर देगा, यानी इतनी सुइयों का प्रयोग एक बार किया गया होगा कि एक बार में आप कितना वस्त्र तैयार कर सकते हैं? 168 इंच का। कितना कर सकते हैं आप? 168 इंच का। 168 इंच का वस्त्र क्या कर सकते हैं आप एक बार में, इसको क्या कर सकते हैं, तैयार कर सकते हैं। यानी इनमें इतनी सुइयां लगी होती हैं जिनसे आप क्या इतना लंबा बड़ा वस्त्र एक बार में तैयार कर सकते हैं चौड़ाई में, राइट। लंबाई तो आप चाहे जितनी ले सकते हैं, लेकिन चौड़ाई एक बार में इतनी ले सकते हैं। कितनी होगी? 168 इंच। ओके, फिर कह रहे हैं इनसे बने हुए वस्त्र कैसे होते हैं इन मशीनों में। इन मशीनों में जो सुइयां होती हैं वो कैसी होती हैं? इनकी जो सुइयां होती हैं वो एक बार में कितनी टाँके लगा सकती हैं? एक बार में कितने टाँके लगा सकती हैं एक मिनट में? तो एक मिनट में जो होती हैं 47 लाख टाँके लगा सकती हैं। कभी इस तरह से क्वेश्चन ले ले तो आप याद रखिएगा कि इनकी सुइयां याद रखना है। अगर आपसे पूछे कि इनके वस्त्र कैसे, मतलब एक बार में जो सुइयां हैं कितने चौड़े वस्त्र बना सकती हैं, तो कितने चौड़े वस्त्र बन सकते हैं? एक सौ अड़सठ इंच, एक सौ अड़सठ इंच, चौड़ा वस्त्र तैयार होता है। और इसमें एक मिनट में अगर टांके की बात करें तो कितने होते हैं? 47 लाख। 47 लाख टांके एक बार में एक मिनट में लग सकते हैं। और वस्त्र कितना चौड़ा किया जा सकता है तो एक 168 इंच चौड़ा एक बार में वस्त्र तैयार हो सकता है, राइट। चलिए आगे देखते हैं इनसे वस्त्र कैसे बनते हैं। इनके वस्त्र कैसे बनते हैं तो फर वस्त्र तैयार किए जाते हैं। इनको मुख्यतः इन मशीनों से फरयुक्त वस्त्र बनते हैं। कैसे बनते हैं? फरयुक्त। कभी पूछ ले कि फरयुक्त वस्त्र किन मशीनों से बनाए जाते हैं तो इनसे कैसे वस्त्र बनाए जाते हैं? फरयुक्त। फरयुक्त मतलब इधर से ना जो रोए वाले जो लगभग होते हैं ना, जैसे आपने देखा होगा, मैं इधर ही बता देती हूँ, आप लोग देख रहे हैं ना, इसमें जो रोए दिखाई दे रहे हैं, अगर ये रोए दिखाई दे रहे हैं तो ये क्या है, एक तरह से फर है, राइट। तो इनसे कैसे वस्त्र बनते हैं हमारे? फरयुक्त वस्त्र बनते हैं, ओके। चलिए देखते हैं, ये तो हमारी कौन सी तीन मशीनें कंप्लीट हो गई, तीनों मशीनें कंप्लीट हुई। कौन कौन सी हुई? हमने जब वार्प knitting की, हमने जब यानी जब हमने ताना बुनाई की तो उसमें देखेंगे तीन प्रकार की मशीनों का प्रयोग किया, तीन प्रकार की बुनाई की, रेसेल बुनाई, दूसरी मिलेनीज बुनाई। रेसेल बुनाई को हमने कहा था डिजाइनों की रानी, मेलेनीज बुनाई जिसको कहा बुने हुए वस्त्रों की रानी, और तीसरी हमारी क्या है, ट्राइकोट, जिससे हम फरयुक्त वस्त्र बना रहे थे। अगर इसमें बात की थी अपने सुइयों की बात की तो हमारी सुइयां कितनी लग सकती हैं, यानी हम इससे 168 इंच चौड़ा वस्त्र एक बार में तैयार कर सकते हैं। एक मिनट में अगर सुई, जो एक मिनट में सुई है वो कितने टांके लगा सकती हैं, तो 47 लाख टांके एक बार में लगा सकती हैं, राइट। ये तो हमारी ट्राइकोट मशीन की बात हुई, हमने रेसल बुनाई देख ली, मलेनीज बुनाई देख ली और ट्राइकोट बुनाई देखी। अब हम कुछ वार्प knitting पर और भी बातें करना चाहते हैं कि वार्प knitting की स्टार्टिंग कब से की गई। जब हमने वार्प knitting की बात की ही है तो वार्प knitting की स्टार्टिंग कब से हुई, क्या कह रहा है, वार्प knitting की शुरुआत कब से की गई है, तो 1775। कभी इस तरह से क्वेश्चन पूछ ले, याद रखना है कि 1775 में कब की गई, यानी वार्प knitting की क्या की गई, शुरुआत की गई। इससे बुने हुए वस्त्र कैसे होते हैं, जिगजैग होते हैं। कैसी आकृति के होते हैं, जिगजैग आकृति के होते हैं, जैक आकृति के होते हैं। कैसे होते हैं, जैक आकृति के होते हैं, राइट। कैसी आकृति के होते हैं, जिगजैग आकृति के होते हैं। वार्प knitting जो होता है weft knitting की अपेक्षा अच्छे होते हैं, यानी वार्प knitting कैसी होती है, वार्प knitting weft knitting से अच्छी होती है।
अगर आप बार्ब knitting से भी वस्त्र बनाएंगे और वेफ्ट knitting से भी वस्त्र बनाएंगे, यानी ताने से भी, ताना बुनाई से भी वस्त्र बना रहे हैं और बाना बुनाई से भी वस्त्र बनाए हैं, तो ज्यादा अच्छा वस्त्र किसका बनेगा? हमारा बार्ब knitting का। यानी अगर आप वस्त्र को इस तरह से आगे बढ़ा रहे हैं, ये क्या है हमारी बाना बुनाई, सॉरी ताना बुनाई, जिसको क्या कह रहे हैं बार्ब knitting. तो ये इसकी क्वालिटी की अपेक्षा एक एक वस्त्र ये होता है जिसमें आपको इस तरह से बढ़ा रहे हैं आगे, तो आप देखेंगे कि हमारी जो बार्ब knitting है वो वेफ्ट knitting की अपेक्षा अच्छा माना जाता है, यानी इसकी अपेक्षा ये क्या होता है, अच्छी क्वालिटी का वस्त्र बनता है, राइट। इसके फंदे क्या होते हैं, फंदे खुलते नहीं हैं, इसके फंदे खुलते नहीं हैं बार्ब knitting के, और वेफ्ट knitting के फंदे खुल जाते हैं। तो अभी तक हमने क्या देखा, हमने ये देखा कि हमने क्या किया, हमने knitting प्रक्रिया देखी। knitting प्रक्रिया में हमने क्या देखा, सुइयों के प्रकार देखे, कौन कौन सी सुइयों का प्रयोग कर रहे थे। knitting प्रक्रिया कहलाती क्या है, तो हम एक धागे से जब वस्त्र बनाते हैं तो knitting कहलाता है। कितनी प्रकार की सुइयों का प्रयोग किया, तीन प्रकार की सुइयों का प्रयोग किया। हमने वेफ्ट knitting knitting में हमने दो प्रकार की बुनाइयां देखी, वेफ्ट knitting और बार्ब knitting. हमने अभी बार्ब knitting की बात की है, तो बार्ब knitting में हमने तीन प्रकार की मशीनों का प्रयोग किया, रेसेल मनी, रेसेल मशीन या रेसेल बुनाई, मेलेनीज मशीन और ट्राइकोट। हमने रेसेल की बात कर ली जिसको हमने डिजाइनों की रानी कहा, मेलेनीज की बात कर ली जिसको वस्त्रों की रानी कहा जाता है, एक हमारी ट्राइकोट था। ये हमारी क्या हुई, weft knitting, sorry warp knitting क्या हुई, कंप्लीट हुई। अगली क्लास में हम किस पे बात करने वाले हैं, तो हम वेफ्ट knitting पे बात करेंगे। ओके, हमारी वेफ्ट knitting क्या कहलाती है और वेफ्ट knitting तरह के वस्त्र बनते हैं, बहुत सारी हमारी इसमें बुनाइयाँ आती हैं, पर बुनाई, रिब बुनाई क्या होती है, कौन सा फंदा कहाँ से उठाया जाता है, ये किसमें आएगी, हमारी वेफ्ट knitting में आएगी। ओके, तो thank you so much class, I hope आप लोग को ये क्लास समझ आई होगी और पसंद भी आई होगी। Okay, thank you so much, all the best.